हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका चौधरी आप सभी का अपने प्यारे यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज के इस वीडियो मॉड्यूल में हम पढ़ने वाले हैं वसंत भाग एक की कविता चांद से थोड़ी सी गप्पे, जिसके कवि हैं शमशेर_बहादुर_सिंह। ये एक बहुत प्यारी कविता है और इस कविता के द्वारा कवि ने एक 10 से 11 साल की लड़की की चांद के प्रति कल्पनाओं को हमारे सामने प्रस्तुत किया है। इस कविता में जो 10 से 11 साल की लड़की है वो बहुत ही जिज्ञासु प्रवृत्ति की है। जिज्ञासु प्रवृत्ति का होना अर्थात नई नई बातों को जानने की इच्छा रखने वाला। वो जब चांद के आकार में परिवर्तन देखती है, अर्थात चांद कभी घट जाता है कभी बढ़ जाता है, तो इसी परिवर्तन से संबंधित उसके मन में बहुत से प्रश्न उठते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, वो लड़की क्या करती है, चांद से कुछ प्रश्न करती है और वो प्रश्न क्या है उन्हीं के बारे में हम इस कविता में पढ़ेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। गोल है खूब मगर आप तिरछे नजर आते हैं जरा, आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा, सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल। गोल है खूब मगर आप तिरछे नजर आते हैं जरा। कवि कह रहे हैं कि जो 10 से 11 साल की लड़की है वो चांद को देखकर कह रही है कि आप तो बहुत अधिक गोल हैं, परंतु आप थोड़े तिरछे अर्थात टेढ़े मेढ़े नजर आते हैं, टेढ़े मेढ़े दिखाई देते हैं। आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा। कुल मतलब सारा, संपूर्ण आकाश, तारों जड़ा। अब बच्ची क्या कल्पना कर रही है कि जो चांद है वो तो सिर्फ उस चांद का मुंह ही है और जो पूरा आकाश है वो आकाश उस चांद का वस्त्र है। तो डियर स्टूडेंट्स, लड़की चांद से कह रही है कि आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा, कि आपने संपूर्ण आकाश को वस्त्र बनाकर पहना हुआ है और जो आकाश में तारे चमक रहे हैं वो आपके वस्त्र में जड़े हुए सितारे हैं, अर्थात आपका संपूर्ण शरीर आकाश रूपी वस्त्र से ढका हुआ है। सिर्फ मुंह खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल। अब लड़की क्या कह रही है कि आपने ऐसी पोशाक पहनी हुई है, ऐसा वस्त्र पहना हुआ है जिसमें सिर्फ आपका मुंह ही दिख रहा है, बाकी सारा शरीर ढका हुआ है। तो आपका सारा शरीर ढक जाने के कारण आपका गोरा चिट्टा गोल मटोल सुंदर सा मुंह ही दिखाई दे रहा है।
अपनी पोशाक को फैलाए हुए चारों सिमत। सिमत क्या होती है बेटा? दिशाएं। अब लड़की कह रही है चांद से कि आपने इतनी बड़ी पोशाक पहनी हुई है, इतनी बड़ी पोशाक पहनी हुई है, और वो पोशाक क्या है? आकाश है। अर्थात आपकी आकाश रूपी पोशाक चारों दिशाओं में फैली हुई है, सभी दिशाओं में फैली हुई है। आप कुछ तिरछे नजर आते हैं जाने कैसे। लड़की चांद से कह रही है कि आप कुछ तिरछे नजर आते हैं, और ऐसा लड़की क्यों कह रही है? क्योंकि चांद का जो घटना बढ़ना होता है उसे लेकर ही लड़की चांद से तिरछे होने की बात कह रही है। खूब है गोकी। गोकी का मतलब क्या होता है बेटा? हालांकि या यद्यपि। वाजी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है। बुद्धू मतलब बेवकूफ और निरा पूरी तरह से। अब लड़की चांद से क्या कह रही है? यद्यपि आप भी खूब ही है, वाजीवा आपने तो हमें पूरा ही बेवकूफ समझ रखा है। हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आपको तो ऐसे लगता है जैसे हमें कुछ पता ही ना हो, बल्कि हमें पता है कि आप हमेशा एक समान नहीं रहते, तो आपका ये एक समान ना रहना आपको एक बीमारी है। लास्ट पैराग्राफ देखिए। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं। दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल न हो जाए, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इन पंक्तियों के माध्यम से लड़की चांद को देखकर कह रही है कि जब आप घटते हो तो घटते ही चले जाते हो और जब बढ़ना शुरू करते हो तो बस बढ़ते ही चले जाते हो। दम नहीं लेते हैं जब तक बिल्कुल ही गोल न हो जाए, बिल्कुल गोल, और तब तक नहीं रुकते जब तक आप पूरी तरह से गोल मटोल न हो जाओ, आप पूरी तरह से गोल न हो जाओ, तब तक आप दम ही नहीं लेते हो, मतलब तब तक आप रुकते ही नहीं हो। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर एक ज़रूरी बात बता दूं कि चांद कब घटता है और कब बढ़ता है। तो डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक महीने में दो पक्ष होते हैं, एक होता है शुक्ल पक्ष और दूसरा होता है बेटा कृष्ण पक्ष। तो जो शुक्ल पक्ष होता है उसमें चांद प्रतिदिन बढ़ते हुए पूर्णिमा के दिन पूरी तरह से गोल हो जाता है, और जो कृष्ण पक्ष होता है उसमें चांद का आकार धीरे-धीरे घटने लगता है और अमावस्या के दिन बिल्कुल छोटा सा पतला सा दिखाई देता है। क्लियर? अब आगे देखिए, यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है। मरज मतलब रोग या बीमारी।
अब लड़की चांद को कह रही है कि आपका जो ये मरज है, अर्थात जो ये घटने बढ़ने की बीमारी है, ये एक ऐसी बीमारी है जो कभी भी ठीक ही नहीं होती है। I hope आपको इस कविता की व्याख्या बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। तो यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.